हातरस कांड के बाद से ही बाबा सूरजपाल फरार है और इस बीच न्यूज 18 के टीम बाबा सूरजपाल के ससुराल पहुंची बाबा सूरजपाल की सस्वराल एटा जिले के गुहटिया इलाके में है जहां बाबा के साले मेवा राम ने दावा किया कि हातरसासि में बाबा सूरजपाल का कोई कसूर नहीं है वो हासी की 35 मिनट पहले ही निकल गए थे बाबा के चमतकार पर मेवाराम ने कहा है कि जल से फायदा होता है, लोग लेकर जाते हैं उसे पीते हैं इसलिए लोग उनके वहाँ पर आते हैं इसके साथ इन्होंने यह भी दावा किया कि बाबा और उनकी पत्नी प्रेमबती दोनों को बीपी और शुगर के समस्या उन्होंने ये भी दावा किया कि सस्तंग निशामल सभी माईला सिवधारों को बाबा सुरजपाल अपनी बेहन मानते हैं न्यूज 18 इंडिया पहुँचा है बाबा के ससुराल में और हमारे साथ इस वक्त मेवाराम हैं जो काफी बुजुरुग भी हैं और प्रेमवती जो बाबा सुरजपाल की पतनी हैं उनके भाई हैं उनसे ही पूसते हैं कि आखिर ये कब से वहां पर बैठी हैं और आप लोग कितने भाई बेहन पहले ये बताएं हैं तीन बहन वाई दो वाई नहीं और हम अकली हम पर बाइश हैं अब बड़ा कौन है हम इंब बरे प्रेमवती बीच वाली थे हम शुटा प्रेयमवती को आज माता श्ली कहा जाता है जो आपकी बहन है और वो मंच पर बैठी रहती हैं बाबाजी के साथ आपने कार्पकारी वातों की दावे करते हैं वो लोग राखे भी कोई बताओ यह प्लानी सिद्धी है फायदा है लेकिंगर वह तो बोलतें नहीं जह तंगरत वात वाथ है पानी निकलता है जल जो निकलता प्रवाइदा लेकर जाते प्रवाइदा तो लाकों चलती है अच्छा है इसलिए आते हैं लोग वहां पर आपको भी कोई चमतकार ऐसा दिखाई दिया कभी उनका हम ना सब देखो नहीं भारों नहीं तो आजकर को किसी संत आप आप नहीं बताएगा अच्छा कोई बताएद अब लिए शक्ति ना हम यहां पर आते बेढ़के होती है अक्छा रही किसे मानते बाबा जी को लोग दोस दे रहे हैं बाबा जी को दोस दे रहे हैं व्यक्व बाबा जी का कोई फाइल नहीं, बाबा जी थे 35 मेंट पहने के ले आई थे